उसकी रूप रहखा की हम बात करते हैं तो एनिमल्स यतने भी हैं अपके एनिमल्स को हम तो सबसे पहले हमने classification का base रखा कि उसके अंदर number of cells कितनी है अगर एक है तो proto-joa उसको का है और एक से ज़्यादा है तो उसको हमने meta-joa उसको हमने कहा है अब meta-joa को हम आगे again classify कर सकते meso-joa, pera-joa और you-meta-joa के अंदर basically हम इसके अंदर pera-joa और you-meta-joa के हम बात करते है pera-joa number of cells ज़्यादा है उसके अंदर लेकिन cells ही है इनके अंदर cells से tissue का निर्मान नहीं हुआ इनके अंदर हम ही पता है कि cell है cell से किसका निर्मान होना होता है एक जसी कोशी काई मिलकर जो उत्तपती में सम्दचना में की आर कारिया में समान होती है tissue का निर्मान करती कहती है vesssu मिलके आपके organ का निर्मान करते है organ मिलके आपके system का निर्मान करते है तो एइसे जन्तों का υॉलम है summa है जिनके अंदर कोशी कां ही ह् पाई जाती है using cham magazines über the division कि अलगला कारे करने के लिए विएधित हो गई है, तो ऐसे जनत होगा समय, पोरी फेरा कि आम बीदे हो 320 पोरी फेरा, पोली का मतलब पोरस मि दान्द करने वह से जनत हों कि जिनके शरीर के उपर सो तो हमने पेरा जवा की बात चानध की कि इस से पीरती ऊपस्तित होती है और चानधर का लेवर है तेão ऊळने के लिए स्थेन और संसलम करने के मों बात happy ऊन्वे करने के लिए ओंद करया यह यह मेटा जोगा चाहरा है है कि साधार और पी कि अंदर सम्मिति कैसी है और बाद ही कि definitely ईशन तल्से करहां का तो दो वराबर समरूह वागा के अंदर विवाजित हो जाते और बेटरिया तरह के फिर के आपके ने मैं लोकुंत बात क्याश्य को हैं अपके बाहता की नेड़ीच अ में बात करेंगे अब और की था लेकिन सथे प्रकार की नहीं है तो उसको अब बात करें और है तुम भाट दांए जिटने भी आपके ने मेटोड से आगे जितने आप क्या है और इसे आगे हम नेक्स्ट लेक्टर में बात करेंगे करेंगे विस्तार से हम बात करेंगे जो भी हमने बात की थी बेसिस और क्लासिफिकेशन की विस्तार से वारे बात करेंगे आज का लेक्टर नहीं तर्ड़ करेंगे